है कर दोस्तों आज की वीडियो काफी इंट्रस्टिंग रहने वाली क्योंकि आज जाते हैं यहां की इंडिया में काफी पॉपुलिर्टि नहीं जैंग अपने बेश्ट बज़र के इस्मार्टफॉन वेश्ट फीचर के साथ प्राइज पर इंडिया मार्केट के सापसे लेकर आज आते हैं तो धूस्तोह आज हम बात करने वाले ao under की सी उस्कुरइब करते हैं तो दोस्तों टेकंओ पर नहीं तो वीडियो कर दीजिए लाइक चैनल को जूर से कर लिजिए सब्सक्राइब ताकि आप और इसी वीडियो देख पाएं चली शुरू करते हैं दोस्तों सबसे पहले मैं आप से सवाल पूछना चाहूंगा क्या आपने टेक्नो का फोन यूज किया है या आपका किसी जाता है को इसमें अब देखने मिलते हैं जोगी ब्लू एंड वह हैं वहीं कि दिजाइन की बात करने तो आपको पहले की टेक्नो की लेफ्ट में टेक्नो की ब्रांटिंग अनि एक फोन जो फ्रंट में आपको वाटर डूप नोट के साथ देखने को मिल जाएगा तो दोस् बलकी स्मार्टफोन रहने वाला है आप एक हाथ से इसको यूज नहीं कर पाएंगे आपको दोनों हाथों से इसे यूज करना पड़ेगा जो डो पॉइंट ऐसे हैं जो कि आपको काफी अच्छे लगने वाला उसमें से एक पॉइंट यहीं कि स्मार्टफोन का डिस्प्ले ड जो कि इन्होंने बना दिया है तो अगर हम डिस्प्ले की बात करें तो 6.8 इंच का आपको वोटर ड्रोप नोर्ट के साथ फूल एजडी IPS LCD पेनल देखनों मिल जाता है दोस्तों एमुलेट पेनल टेक्नो का अपने काफी स्मार्टफोन में कमी देता है आपको IPS LCD पेनल देखनों मिलता है नॉर्मल 60Hz के साथ क्योंकि जो इसका प्रोसेसर है वह नॉर्मल रेट पे चलता है इसका हाई रिफ्रेस्ट सब्सक्राइब करता है इसलिए स्मार्टफोन प्लैटफोर्म से नेट्फ्लिक्स देखते हैं उसमें काफी आपको मज़ा आने वाला क्योंकि इसमें बड़ी यूज स्क्रेन देखनों मिल जाती है जो कि 6.8 इंच की बात करने थे स्मार्टफोन के प्रफॉमेंस की देखने मिल जाता है अब दोस्तों यह एक हाइट रिफ्रेश्ट सपोर्ट नहीं करता है इसलिए स्मार्टफोन में 60 और नॉर्मल रिफ्रेश्ट दी गई है दोस्तों इसमें आपको ज्यादा देता कि गेमिंग करते हैं तो आपको इसमें जो गेमिंग लेक देखने मिलती स्मार्टफोन हीटिंग देखने को मिल सकते हैं पराइस के विफ्रेश्च के साफ मेंulanे का जो जो कि 16 MP में प्राइम रहा है तो मैं स्मार्फोन के जो केमरा वो उसका एवरेज कहूंगा इसकी प्रफॉमेंस में अगर हम इसके फ्रंट रेंड सेल्फी केमरा की बाद करें आपको सेल्फी केमरा देखने मिल जाता है वह नौर्मल एवरेज से पोटो आने वाली है अगर इसको काफीबड़ी देखनों मिलती इसको बेटरी हम नहीं कर सकते का Currently इसको बेट रहें वह जादा अच्छा होगा क्योंकि इसमें 7000 ही में इसके अपको समार्टवन को बना देती है आप सिंगल हैंड में इसे यूज नहीं कर पाएंगे आपको डबल हेंड में इसे यूज करना पड़ेगा अगर आप एक हेवी यूजर है तो आप एक से डेड़ दिन तक अपना स्मार्टफून का बेटरी बेकप ले पाएंगे लेकिन अगर आप एक नॉर्मल यूजर है तो आप दो से धाय दिन स्मार्टफून का बेटरी बेकप चला सकते हैं और वहीं चार्जिंग की बात करने तो 18 वाट की आपको फास शार्जिंग मिल जाएगी 33 वाट को सपोर्ट नहीं करेगा तो आपको काफी ज्यादा टाइम भी लगने वाला है और टाइम लगेगा तो आपको बेटरी काफी नहीं दंदार एंट ऑने वाली यह जा जर्व है आपको बोक्स में ही देखनों मिलता है 3-fox यह मांट्र फिंगर्पिंगर्पिंट देखनों मिल जाएगा आपको फेस अनलोग जैसे फीचर देगने मिलते हैं अल सारे इसलगए स्मार्टफों में करने आपको इस्मार्पू स्मार्टफोन के में पॉइंट की वह था दोस्तों का प्राइज तो अगर आप इसके 464 वेंड को देखते हो तो आप तो दस से 11,000 के अंदर स्मार्टफोन देखने हो मिल सकता है इतने इस से उपर काफी अच्छे उपसन आपको दे दी गए और वहीं अगर 4128 GB की बात करें तो 12-13,000 के अंदर इस स्मार्टफोन आपको आ जाएगा इस प्राइज पर काफी सही स्मार्टफोन है तो दोस्तों क्या आप इस स्मार्टफोन बाय करना चाहेंगे आप कमेंड में बता सकते हैं और दोस्तों अगर वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो कर दिए लाइक चैनल को जोर से कर लिए सब्सक्राइब ताकि आप और इसी वीडियो देख पाएं